सारे ही विद्यार्थियानों प्यार परिशात श्रीयकाल मैं प्रीत सिंग अज फिर थोड़े मुरे लेके हाजिर हुए हाँ राजस्थान अज मेर बोड विच जड़ी दसमी जमात नू पंजाबी दी किताब लग दी है साहीत सुगंदिया विच अपना तीज चेफ्टर चल रहे ही तीजे कवी चल रहे ही शिरीगुरु अमरदास जी उन्न दियां दो रचनामा अपा परण ले यांसी मन्तु जोत शरूप हैं ते सती यां इहने आखियन जडियां बाकी दो रचनामा रेंदी असी उन्ना दिवारिया पाज बढ़ाँगे तीजी रचना श्री गुरु अमर्दास जी जिर्योसदा की नाम है जगत जलंदा राखले जगत दा मतलब हुन दे जी संसार जलंदा दा मतलब जल रे जल रे है ताओ की केंदे गुरु अमर्दास जी, जगत जलन्दा रखले अपनी किर्पातार, जलत जलन्दा रखले, कि हे मेरे परमात्मा, ये सारे दा सारा जगत, सारे दा सारा संसार, पापा वीच, बुराया वीच जल रहा है, तो इसनों बचाले, अपनी किर्पातार, अपनी इस जगत दी रख्या कर जित दुवारे उबरे जित दा मतलब जित दा मतलब जिस दुवारे दा मतलब तरां जिस तरां उबरे दा मतलब बच सकदा है जित दुवारे उबरे मतलब जिस तरां बच सकदा है तिते दा मतलब उसे तरां लह उबार्दा मतलब बचा ले कि हे मेरे परमात्मा जिस तरह ही बच सकता है उसे तरह तो इस संसार दी रख्या कर इसनों बचा ले सत्गुरु सुख विखा लेया सच्चा शवद विचार कि सत्गुरु दी उस सच्चे परमात्मा दी बंदगी कर नाड सानों सुख दी प्राप्ती हुन दी है और सानों सच्चे शवद दी समझा दी है विचार दा मतलब असी विचार कर दे है सत्गुरु सुख विखा लेया परमात्मा दी बंदगी नाड सानू सुख मिलदा है और सानू सच दे बारे पता चलदा है की पता चलदा है नानक अवर्ना सुझ इ अवर्ना मतलव होर कोई सुझ इदा मतलव सुझ दा है यानि कि सानु ए गाल सुझ दिया है कि होर कोई भी साधी रख्या करना ने हर बीन बक्षन हार हर दा मतलो परमात्मा बक्षन हार दा मतलो बक्षन हारा क्यों सचे पाध्षा तो भीना परमात्मा तो भीना सानु कोई नी बक्ष सकता इस लई सानु दी बगति करनी चाहिए दि और इसनों जिमे भी हो सकदा उसी तरह बचाल है परमातमा दी बंदगी नाल सानू सच दी प्राप्ती हुंदी है और सानू ए गल समझे हुंदी है कि उस सचे पाधिशा तो बिना कोई भी साड़ी रख्या नहीं कर सकदा खीक है जी ओस तो अगली है ए शरीरा मेरिया ए देविच ए शरीरा मेरिया देविच की करना चोंदे है गुरू अमर्दास जी ए शरीरा मेरिया हर तुम महे जोत रखी ता तु जग महे आया कि हे मेरे शरीर हर दा मतलब परमातमा तुम महे दा मतलब तेरे विच जोत दा मतलब आतमा रखी ता तू जग में आया जगदा मतलव संसार कि हे मेरे शरीर जदो परमात्मा ने तेरे अंदर जोत रखी सी तेरे अंदर आत्मा रखी सी ओधो ही तू इस संसार देविच आया है हर जोत रखी तुद विच ता तू जग में आया सेम हो ही लेन है, हरदा मतलब परमात्मा, जोता मतलब आत्मा, तुद विच मतलब तेरे विच, जगदा मतलब संसार कि जदो उस सचे पादिशा परमात्मा ने तेरे अंदर जोत रखी सी, फेर ही तुई से संसार दे विच आया है हर आपे माता आपे पिता कियो प्रमात्मा ही अपने माता पिता है जिन जीओ उपाई जीव जन्तु उपाई दा मतलब पैदा किती कि जिसने जीव जन्तु पैदा किती है जगत दिखाया सानुए संसार दिखाया अर्थात उस सचे पाधिशा ने आप जीव जन्तु पैदा कीते है आपानों इस संसार दिखाया है ओ ही अपना माता पिता है गुरपरसादी बुझेया बुझेया दा मतलब समझेया कि गुरुदी किर्पा नाड़ गुरुदी रेमत नाड़ आपानों गल समझेया चलत होया चलत नदरी आया चलत होया दा मतलब खेड तमाशा एक खेड नहीं होंदी जो में एक मदारी खेड दिखोंदा है ओ उस इतना एक तमाशा लग रहा होंदा है गुरपरसादी बुझेया कि गुरुदी गाल नाड़ सनु एक गल समझेया कि ये सारा संसार है एक खेड तमाशा है ठीक है एस संसार वीच कुछ नहीं आपन मिलना जो वास्तविक अपनी गती होनी है उपरमातमा दी बंदगी करनाडी होनी है इसलिए उस दी पगती करिए इस संसार वीच आपा सदा नी रहना क्योंकि ये तक खेड तमाशा है कहे नानक स्रिस्टी का मूल रचया जोत राखी ता तू जग में आया स्रिस्टी ता मतलब पूरा संसार कवी कहन दे है कि पूरे दे पूरे संसार दा मुलू सस्चे पादिशा नी रख्या है उन्ना ने जदो आपने अंदर जोत रखी ता आपा फेरी ये संसार वीच आए है इसलिए आपानों शुक्रिये वज्जों उस पर मातमा दी पजन बंदगी करनी चाही दी है ताकि आपना जीवन सफल हो सके उस तो अगे जी दे परशन उत्र है जिमें हेट लिखिया काव तुकां दी परसंग साहीत व्याख्या करो परसंग थोनों पता ही जिमें मान के चला आपा पहली करनी है ऐस दा परसंग व्याख्या करनी परसंग दी विच आप लिखांगे कि ए काव टोटा या ए सत्रा साधी पजाबी दी पाठ पुस्तक साहीत सुगंदियां विच लईया गई है इस दे कवी श्री गुरु अमर्दास जी है इस कवीता दा नाम मन तु जोत शुरूप है और इस विच आपने मन नो उस दी कीमत दे बारे समझा रहे है गुरु अमर्दास जी कवीता नाम, किताव दा नाम और कवीता दा नाम को मेरे विच बंद करना है अग्योदी व्याख्या कर दोंगे व्याख्या पर पिछली आप लासा विच कर ही चुके है मन तू जोत शरूप है शवद्दा केंदरी पाव लिखो तक केंदरी पाव उन्दा जी ओस कवीता दे वारे संक्षेप चे लिखना चोटा करके लिखना व्योच कादी गन हो रही है जी मैं तो जश्या कि है मेरे मन तू परमातमा दरूप है राप दरूप है तू अपना मोला अपनी कीमत पहचान उस परमातमा दी पजन बंदगी कर जो अपा व्याख्या कीती है उन्न संखेप चे लिख देना है गुरू जी अनुसार असल सती इस्त्रियां किन्ना नुँ आख्या जा सकता है जो अपने पती दा विछोडा सेंदिया है उदी विछोडे चे भी संगर्श करके अपनी जिन्दगी नु जियोंदिया है जा जियोंदे पतियां दी जो औरता सेवा कर दिया है उँ असल सतिया जगत जलन्दा राखले शवद्धा सार अपने शवद्धा मिचलिको जिदो सार आजे तो पूरी दी पूरी कवीता उतार देनी है जिदी व्याख्या सार्दा मतलो सारी ए शरीरा मेरे शवद्ध विच गुरु जी मनुखनू के वजया बढ़न लई प्रेर दियन जिदो परमात्मा ने तेरे अंदर जोतर रखी ताई तो इससार भी चाहे सी इसलिए तो एक चंगा इंसान वान उस परमात्मा दी पजन बंदगी कर उस दसिमरन कर नानक अवरने सुझ ए हर बीन बक्षन हार इस तोक तो कीपाव है तो एदा ए मतलब है कि आपनो एगल हमेशा याद रखनी चाहिए कि उस परमात्मा भी ना उस सचे पादिशा भी ना आपनो बक्षन आड़ा कोई नी इसलिए आपनो दी पजन बंदगी करिए ठीक है जी कलास चंगी लगे चाहिए लाइक ना करे हो पर इसनों शेर जरूर कर दे हो जी क्योंकि जड़े होर भी पंजाबी पड़न आड़े बच्चे है उन्हादा भी फैदा हो सकी ठीक है जी तरनावाद